हेलो स्टूडेंट्स, मैं अंकुर बबेले आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Magnet Brains Hindi पर। Magnet Brains Hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो हिंदी माध्यम की कक्षा 6 से लेकर कक्षा 12वीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल निःशुल्क में उपलब्ध करा रहा है। Magnet Brains मतलब है फ्री एजुकेशन, मतलब कि ना तो आपको यहां पर कोई पेमेंट करना है, ना ही कोई सब्सक्रिप्शन परचेज करना है। आपको सभी वीडियोस मिलते हैं बिल्कुल निःशुल्क, वो भी क्वालिटी कंटेंट के साथ। चलिए बात करते हैं, देखते हैं कि हम इस वीडियो के माध्यम से क्या पढ़ेंगे। तो वीडियो का जो टॉपिक है आज का कि हम इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं, वो बात होगी हमारी डच वैज्ञानिक वानिकी की, मतलब Dutch for Dutch scientific forestry के बारे में हम बात करने वाले हैं। ये टॉपिक है आपका कक्षा नौवीं के इतिहास का Chapter नंबर 4। उस Chapter का नाम है वन्य समाज और उपनिवेशवाद, है ना। तो वन समाज और उपनिवेशवाद का ये टॉपिक है जिसमें हम डच वैज्ञानिकी, डच वैज्ञानिक फॉरेस्ट्री के बारे में या डच वैज्ञानिक वानिकी के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो हमने देखा था कि भाई जावा के बारे में देखा था, फिर हमने जावा के जंगलों के बदलाव के बारे में बात करी थी, फिर हमने जावा के लकड़हारों के बारे में बात करी थी। और हमें यह भी पता है कि डच वैज्ञानिक वानिकी की बात की जा रही है तो चूंकि जा, आप, जो जावा है या जो इंडोनेशिया था, तो जावा किसका उपनिवेश था? जावा था डचों का उपनिवेश। तो डचों के द्वारा वहां पर वैज्ञानिक तरीके से जंगल लगाने की बात की गई, लकड़ जंगलों को काटने की बात की गई कि भाई जंगलों को कैसे काट कर हम ले जाएंगे। तो हमने इस कारण से लकड़हारे सारी चीजें देखी हुई थी कि कुछ लकड़हारों को स्पेशली दबाव डाल रहे थे कि आप हमारे लिए काम करो। तो वैसे ही अब हम यहाँ बात करने वाले हैं कि डच वैज्ञानिक वानिकी की। वैज्ञानिक वानिकी की शुरुआत कैसे होती है? चूंकि जब हमने इंडिया के बारे में पढ़ा था तो आपको पता था कि वैज्ञानिक वानिकी की शुरुआत करने के पहले आप चाहते हैं कि आप अगर वैज्ञानिक वानिकी लगाना चाहते हैं तो उसके पहले आपको क्या करना होगा, उसके पहले आप ये करें कि भाई जो पुराने फॉरेस्ट है हमारे, है ना, पुराने जंगल हैं, उनको काटें और उनको काटकर क्या करें भाई, हम आगे बढ़ जाएं। कैसे आगे बढ़ जाएं? उनको काटें और उन पर हम नए तरीके से अपने जंगल सेट कर दें, और कैसे एक लाइन में जंगल लगा दें, एक ही पेड़ का जंगल लगा दें, एक ही तरीके के जंगल वहां पर सेट कर दें, उसको हम क्या कहते हैं, वो कहलाती है हमारी वैज्ञानिक वानिकी। तो वैज्ञानिक वानिकी का मतलब हमें इस, ये बात समझ में आ गई कि इसका मतलब ये है कि पुराने जो जंगल हैं उनको काटें और उनकी जगह क्या लगा दें, उनकी जगह आप नए जंगलों को स्थापित कर दें। नए जंगल कैसे होंगे? पुराने जंगल कैसे थे? वो मिक्स थे। नए जंगल कैसे होंगे? उनकी जगह न, पुराने जंगलों को काटा और उनकी जगह हमने एक ही लाइन में एक ही वैरायटी के पेड़ लगाना स्टार्ट कर दिया। और खास तौर से इस पर हम ये ध्यान दे रहे हैं कि हमारे उद्योग के हिसाब से कितने उपयोगी हैं, मतलब इनका हम निर्यात कर पाए, इनको बेच पाए, इनसे पैसा कमा पाए, ये भी ध्यान किया जा रहा था। तो पुराने जंगलों को काटने, चूंकि जंगलों में आदिवासी समुदाय का वर्चस्व ज्यादा होता है, हमने ये पढ़ा हुआ है, हमने देखा है कि आदिवासी समुदाय वहां से कंद मूल फल इकट्ठे करता है, वहां से लकड़ियां लेते हैं, वहां पर शिकार करते हैं।
और कुछ समुदाय घुमंतु खेती करते हैं, मतलब जंगलों को काटकर फिर वहां पर खेती करेंगे और फिर दो तीन साल खेती करके आगे बढ़ जाएंगे। तो ऐसे जंगलों पर अपना नियंत्रण स्थापित करना पड़ेगा और नियंत्रण स्थापित करने के लिए आपको वहां पर कानून लगाने पड़ेंगे। तो यहां पर बात होगी जावा में वन कानून लागू करने को लेकर। वन कानून क्यों लागू किए गए? ताकि वहां के लोगों के साथ लोगों के साथ साथ उनके इलाकों पर भी नियंत्रण स्थापित किया जाए। चूंकि हम जानते हैं कि जावा ऐसा इलाका है जो बहुत वन आच्छादित था, मतलब बहुत घने वन वहां पर देखने को मिलते थे। तो इन वनों पर अपना नियंत्रण स्थापित करना और लोगों पर नियंत्रण स्थापित करने के लिए वहां पर वन कानून लगाएंगे। क्यों? क्योंकि ये सारे लोग क्या कर रहे हैं, ज्यादातर खेती कर रहे हैं जंगलों से जुड़ी हुई या जंगलों से जुड़े हुए कोई कार्य कर रहे हैं। तो जब वहां पर कानून लगाएंगे तो उन पर हमारा नियंत्रण स्थापित हो जाएगा। ये कानून लगाने के पीछे लॉजिक क्या है? ताकि क्या हो, ग्रामीणों की पहुंच या ग्रामीणों की जो पहुंच है वो जंग, जंगल तक ना हो सके, ग्रामीणों की जंगलों तक पहुंच पर हम पाबंदी लगा दें, रोक लगा दें। कानूनों के अंदर ये होगा, है ना। हमने इन पर नियंत्रण स्थापित किया और इन कानूनों में क्या है कि गांव के लोग जो हैं वो जंगलों में ना पहुंच पाए। जब वो नहीं पहुंच पाएंगे तो फिर जंगलों को वो अपने तरीके से नहीं काट पाएंगे, हम अपने तरीके से उपयोग करेंगे, जैसे हम चाहते हैं वैसा इसका उपयोग कर पाए। अब ये जंगल कानून क्यों आ रहे हैं, ये जंगल कानून क्यों लगाए जा रहे हैं? तो आपको पता होगा कि अंग्रेजों ने भारत में भी जंगल कानून लगाए थे। इसके पीछे लॉजिक था कि हम वहां की लकड़ी का निर्यात करेंगे, उस लकड़ी से हम जहाज बनाएंगे और हम रेलवे के स्लीपर में इनका उपयोग करेंगे। रेलवे के पटरी के नीचे जो पटिए बिछाए जाते हैं उनका उनमें हम उपयोग करेंगे। तो वैसा ही क्या था यहां पर कि नाव या घर बनाने जैसे खास उद्देश्यों के लिए सिर्फ चुने हुए जंगलों से ही लकड़ी काटी जा सकती थी, और वह भी कैसी कड़ी निगरानी के लिए आप ये लकड़ी काट सकते थे, है ना। सिर्फ नाव बनाने या घर के लिए जरूरत है तो बहुत कस्टडी में आपको लकड़ी काटने की छूट मिलेगी। और ये क्या कर रहे हैं कि अगर हम देखें यहां पर अंग्रेज क्या कर रहे हैं, तो अंग्रेजों या डचों का उद्देश्य क्या होगा यहां पर, तो डचों का यहां पर उद्देश्य होगा कि लकड़ी ले जाएंगे जहाज बनाने में और स्लीपर, रेलवे के स्लीपर में उपयोग करेंगे। वहां के लोगों को क्या कह रहे हैं कि आप नाव के लिए, आप नाव के लिए और घर बनाने के लिए लकड़ी काट सकते हैं, लेकिन हमारी निगरानी में, और वो निगरानी कड़ी होगी तभी। आप देखें ग्रामीणों को दंडित करने लगे अगर वो उन जंगलों में मवेशी चराते हैं, अगर सड़कों पर घोड़ा गाड़ी दौड़ाते हैं या जानवरों पर चढ़कर, जानवरों का उपयोग करते हैं चढ़कर आने जाने के लिए, तो इनको यहां पर दंड देने लगे, इनको मारना स्टार्ट करने लगे। कैसे? ऐसे मवेशियों को चराने में और ऐसी घोड़ा गाड़ी दौड़ाने के कारण उन गांव वालों को क्या करने लगे, दंडित, मतलब उनको सजा देना स्टार्ट कर दिया गया। भारत की तरह यहां पर भी क्या किया गया, वन प्रबंधन की आवश्यकता हो गई। यहां वन प्रबंधन की आवश्यकता आ गई। क्यों आ गई? क्योंकि जहाज और रेलवे लाइन के निर्माण के लिए आपको लकड़ी की आवश्यकता होगी। किसकी आवश्यकता होगी? लकड़ी की आवश्यकता होगी। और वो लकड़ी कैसे मिलेगी? वो लकड़ी मिलेगी आपको वन प्रबंधन से। वन प्रबंधन का मतलब क्या हो गया, वही आप कुछ एक तरीके से क्या करें आप व्यवसायिक वानिकी की शुरुआत करें। मतलब अगर एक खेत आपने तैयार कर लिया है तो इस खेत में एक ला, एक एक लाइन से आप पेड़ लगाना स्टार्ट करें। और ये पेड़ कैसे होने चाहिए, एक ही प्रकार की कीमती लकड़ी जिसकी हमें आवश्यकता है उसी प्रकार के ये पेड़ यहाँ पर होने चाहिए। तो यहाँ पर वन प्रबंधन जैसे भारत में हो रहा था कि वनों का वर्गीकरण कर दिया और वनों को अपने हिसाब से प्रबंधन कर दिया, वहां पर वन रक्षक रख दिया, उसके ऊपर वन क्षेत्रपाल बैठा दिया, वो लोग क्या करेंगे, वनों की देखरेख करेंगे और वनों को अलग अलग कैटेगरी में क्या करेंगे, विभाजित कर लेंगे। तो ऐसी ही यहां पर भी जरूरत आ गई, क्योंकि जहाज और रेलवे लाइन के निर्माण। जहाज, ये पानी का जहाज, ये इतना बड़ा होता है कि इसमें छोटा मोटा शहर वैसे ही बस जाता है, तो यहां पर लकड़ी की बहुत आवश्यकता होती थी। और साथ ही आप ये रेलवे देख पा रहे हैं, तो यहां पर आप देख रहे होंगे ऐसे पटिए पड़े हुए हैं। इन पटिए, ये पटिए किसके होते थे पहले, जो जिसको आप स्लीपर कहते हैं, ये लकड़ी के बनते थे। आजकल तो ये किसके बनने लगे हैं, सीमेंट के बनने लगे हैं। पहले लकड़ी के बनते थे, तो इसके कारण से वहां पर वन प्रबंधन की आवश्यकता पड़ गई। आप देखें अठारह में, 1882 में अकेले जावा से, है ना, अकेले जावा से दो लाख अस्सी हजार स्लीपरों का निर्यात किया गया। मतलब इतने स्लीपर कहां से बनाए गए, जावा से। मतलब इन स्लीपरों के लिए लकड़ी की आवश्यकता होगी और वो लकड़ी कहां से मिली होगी, वन से मिली होगी। तो वन को क्या करना पड़ा होगा, काटना पड़ा होगा। और वन जब आपने काटा होगा तो यहां पर वन का नाश हुआ होगा। और आपको यहां पर ऐसा नहीं है कोई सा भी पेड़ काट लिया, किसी भी पेड़ की लकड़ी आपने बना दी, तो यहां पर क्लासिक स्पेशल प्रकार के पेड़ों को काटना पड़ा होगा जो उसके लिए उपयुक्त होंगे, मजबूत हो, लंबे समय तक चल सकते हो, तो उन पेड़ों को यहां पर काटा गया। दो लाख अस्सी हजार स्लीपर, आप समझ रहे हैं कितने वन यहां पर काट दिए गए होंगे इस चक्कर में। अब जब आप, आप जंगल काट रहे हैं, स्लीपर बनवा रहे हैं, तो ये ऐसे ऐसे बैठ गए, ऐसे कर लिया कि बोले हाँ जंगल कट जाओ, ऐसा कट जाएगा क्या? इसके लिए आपको लेबर की आवश्यकता पड़ेगी, मतलब कि आपको श्रम की आवश्यकता यहां पर आने वाली है। श्रम की आवश्यकता क्यों? क्योंकि पेड़ काटने, लट्ठों को ढोने और स्लीपर को तैयार करने में आपको मजदूरों की आवश्यकता पड़ेगी। तो इस मजदूरी की आपूर्ति कैसे की जाए? व्यक्ति मजदूरी क्यों करेगा? अगर मान लीजिए कोई व्यक्ति अपने मजे में मस्त है ना, मजे में मस्त है, मस्त का मतलब क्या है कि उसका बढ़िया काम चल रहा है, दो दो टाइम की रोटी कमा लेता है, वो थोड़ी सा अपना बचा लेता है, तो वो क्यों जाएगा फालतू में काम करने? तो क्या करें, पहले ऐसे लोगों को परेशान करो, उनकी बचत खत्म करो, उनकी कमाई खत्म करो, फिर वो मजबूर हो जाएंगे। तो उनको हम क्या करेंगे, उनको किसी भी तरीके से मजबूर करो आप, ताकि वो मजदूरी करने के लिए आ जाएं। देखो अब इस श्रम की आपूर्ति कैसे होगी, तो श्रम की आपूर्ति करने के लिए क्या कर दिया, जमीनों पर लगान लगा दी। पहले जंगलों में लगान नहीं लगती थी, अब लगान लगा दी तो उनकी आय का एक हिस्सा किसमें जाने लगा, जंगलों में जाने, मतलब लगान चुकाने में जाने लगा। और कुछ लोगों को लगान से मुक्त किया गया, जैसे भारत में भी कुछ लोगों को जंगलों में रहने की मुक्ति दी गई थी, लेकिन उनको कहा गया था कि आपको हमारे लिए फ्री में काम करना पड़ेगा, उनको हम वन ग्राम कहते थे। तो ऐसे ही यहां पर कुछ लोगों को इस शर्त पर मुक्त कर दिया गया कि वे सामूहिक रूप से पेड़ काटने और लकड़ी ढोने के लिए भैंसें उपलब्ध करा, कराने का काम कैसे करेंगे, मुफ्त में करेंगे। तो ये व्यवस्था क्या हो गई, इसको एक तरीके से आप क्या कह सकते हैं, ये बेगार करने के लिए तैयार कर लिया। जो हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा था ना बेगार, कि जिसको दिन भर काम करने के बाद कुछ नहीं मिलता, पारिश्रमिक के रूप में, मजदूरी के रूप में कुछ नहीं मिलता, लेकिन उसने काम तो किया है, वैसा वैसी चीज क्या कहलाती है, उसको कहते हैं बेगार। तो यहां पर क्या कर लिया, इनको बेगार करने के लिए मजबूर कर लिया। इस चीज, इस व्यवस्था को वो लोग कहते थे, इस व्यवस्था को उन्होंने कहा ब्लेंड डांग डिएंस डिएंस्टेन, है ना। तो एक नाम इनके द्वारा दिया गया कि अगर आप फ्री में पेड़ काटेंगे और ढोने के लिए, उन लट्ठों को ढोने के लिए भैंसे फ्री में उपलब्ध कराएंगे, तो इस व्यवस्था को हम लोग तो बेगार के नाम से भी जानते हैं। इन लोगों ने कहा ब्लेंड डांग डिएंस्टेन्स, ये व्यवस्था यहां पर इस नाम से यहां पर जानी जाने लगी। अब क्या होगा कि भाई ये लोग जो जिनको इस व्यवस्था में रखा गया वो फ्री में काम करने लगे और बाकी लोगों के ऊपर लगान लगा दिया गया। लगान लगते लगते वो परेशान होंगे, या तो वो जंगल छोड़ देंगे या फिर वो इस व्यवस्था का हिस्सा बनने के लिए तैयार हो जाएंगे। बाद में ग्रामवासियों को लगान माफी की बजाय, मतलब क्या किया कि यहां पर अभी लगान माफ था तो उनने बोला कि भाई अब क्या करो आप, आपको लगान माफ तो नहीं होगा, आपको लगान तो देना पड़ेगा बाद में, है ना, लगान तो देना पड़ेगा, लेकिन आप कुछ क्या कर लो, कुछ थोड़ी बहुत आप वेतन ले लो, मतलब आप मजदूरी थोड़ी बहुत आप ले लो। तो बाद में क्या हुआ, बाद में होगा यहां पर कि लगान माफी की बजाय थोड़ा बहुत मेहनताना, मेहनताना मतलब क्या हो जाता है, मेहनताने को कहते हैं मजदूरी, आपकी मेहनत के बदले में जो आपको मिलता है उसको कहते हैं मेहनताना, या हम उसको अपनी भाषा में कह देते हैं क्या, मजदूरी। तो मजदूरी या मेहनताना दिया जाने लगा, लेकिन वन भूमि पर खेती करने के उनके अधिकारों को सीमित कर दिया गया, मतलब वन भूमि पर उनके अधिकार जो थे खेती करने के उनको कम कर दिया गया, वो खेती नहीं कर सकते थे। तो ये व्यवस्था वहां पर इन्होंने इस तरीके से अपनाई और अपना काम करना स्टार्ट कर दिया। तो जो हम वैज्ञानिक वानिकी की बात करें एक तरीके से क्या है, ये अपने उपयोग के लिए जो जैसे पेड़ उगवा रहे हैं कि जहाज बन जाए, रेलवे का निर्माण हो जाए, तो ये सारा काम क्या करवा रहे हैं, अपने तरीके से काम करवाने के लिए सब कुछ काम कर रहे हैं। पहले गांव वालों को फ्री का लालच दिया, बाद में उनको कहने लगे कि हम वेतन देंगे लेकिन आपको हमारे, लेकिन आपको लगान देनी पड़ेगी, और खेती करने का अधिकार भी क्या कर दिए गए, सीमित कर दिए जाते हैं। तो ये सारी बातें हमने देखेंगे भाई कैसे वहां पर व्यावसायिक वानिकी हो रही थी, जैसे हमने भारत के अंदर भी व्यावसायिक वानिकी देखी थी कि एक किस्म के पेड़ जो लंबे हों, मजबूत हों, एक पंक्ति में लगाए जाएं, पुराने जंगलों को काटा जाए और जनजातियों का या वहां के स्थानीय लोगों का उपयोग किया जाए, उनका दुरुपयोग किया जाए, तो वैसा यहां पर भी कुछ हो रहा था। Magnet Brains ने आपकी सुविधा के लिए अपनी एक वेबसाइट बनाई है, जिससे वेबसाइट का उपयोग करके आप बहुत अच्छे से पढ़ सकें।
वेबसाइट का उपयोग करने के लिए गूगल पर टाइप करें या डायरेक्ट सर्च बार में लिखें magnetbrains.com। जैसे ही आप magnetbrains.com करेंगे तो लिखेंगे तो आपको क्या होगा, हमारी वेबसाइट में पहुंच जाएंगे। गूगल पर करते हैं तो उसके कई सारे रिजल्ट आएंगे, उसमें से जो सबसे ऊपर आता है वही हमारी वेबसाइट होगी अगर आप सही नाम टाइप करते हैं। नाम याद रखिएगा, magnetbrains.com आपको टाइप करना है। टाइप करते ही जैसे ही वेबसाइट में प्रवेश करेंगे आपके सामने कोर्सेज का ऑप्शन होगा। कोर्सेज के ऑप्शन में आपको यहां से कोई एक कोर्स चुनना होगा जो भी आपको अच्छा लगता हो। मैं मानता हूं कि आप hindi medium में आप वीडियो देखना चाहते हैं तो आपने hindi medium को सेलेक्ट किया। जैसे ही आप hindi medium सेलेक्ट करेंगे तो आपके सामने यहाँ कई सारी क्लासेस आ जाएंगी, उसमें से जो भी क्लास आप पढ़ना चाहें चुन सकते हैं। आप मान लीजिए कक्षा नौवीं के विद्यार्थी हैं तो आपने क्लास 9 चुन ली है। आप जैसे ही क्लास 9 चुनेंगे तो आपके सामने सारे टीचर आ जाएंगे। अब आपको जो भी सब्जेक्ट देखना है वो आप आसानी से देख सकते हैं। मतलब कि आप मान लीजिए कि सामाजिक विज्ञान देखना चाहते हैं तो आपने यहां पर क्लिक किया और क्लिक करते ही क्या होगा कि एक ऐसा एक लिस्ट आ जाएगी जिसमें आपको सारे चैप्टर वाइज सारी चीजें मिलेंगी। चैप्टर पर क्लिक किया, उसके अंदर के सारे टॉपिक खुल गए। आपको जो टॉपिक देखना है उसके आगे ऐसा वॉच नाउ लिखा हुआ है, उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही क्या होगा, वीडियो चल जाएगा। पूरा वीडियो देखने के बाद आप अगले वीडियो पर जाना चाहते हैं तो नेक्स्ट वीडियो का उपयोग करें और अगले वीडियो पर चले जाएं। क्लियर ये बात यहां तक की? Magnet Brains Hindi hindi माध्यम के विद्यार्थियों के लिए कक्षा 6 से लेकर कक्षा 12वीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल निःशुल्क में उपलब्ध करा रहा है। ये वीडियो प्राप्त करने के लिए आपको करना क्या है, आप Magnet Brains Hindi को सब्सक्राइब करें, जो भी वीडियोस आते हैं उनको लाइक करें, शेयर करें और कमेंट कर कर भी जरूर बताएं कि आपको वीडियोस कैसे लग रहे हैं। Thank you.